Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 23rd of June 2023. तो गाइज आज है तारीख 23 जून 2023 और है फ्राइडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पर लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पर बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है भितरकनिका नेशनल पार्क को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। इसको अच्छे से मैप में देखना, देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2016 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पर हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, गाडगिल कमेटी रिपोर्ट और कस्तूरी रंगन कमेटी रिपोर्ट कभी-कभी न्यूज़ में देखने को मिलती हैं, ये किस चीज़ से रिलेटेड है ये आपने बताना है। Option A constitutional reforms, option B Ganga action plan, option C linking of rivers या फिर option D protection of Western Ghats. तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पर बोलता हूँ। बाय द वे इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभारंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। दोस्तों कहीं ना कहीं आपने इस वाले आर्टिकल के बारे में पढ़ ही लिया होगा। क्या एक और टाइटैनिक डिज़ास्टर हमको देखने को मिल रहा है? देखो ऐसा नहीं है, लेकिन ये पूरा मैटर क्या चल रहा है मैं आपको थोड़ा आसान से शब्दों में ये समझाने वाला हूँ। एक सप्ताह से लगातार यहाँ पर ये न्यूज़ चर्चा में है, मैंने भी काफ़ी दिनों से यहाँ पर इस न्यूज़ को पढ़ रखा है, बट सोचा आज यहाँ पे इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। क्यों? क्योंकि आज के हमारे The Hindu Newspaper में भी तीन बड़े-बड़े आर्टिकल्स इसी टॉपिक को लेकर पब्लिश हैं कि ये जो हादसा हुआ है इससे हमें क्या सीखना चाहिए, उसके ऊपर भी यहाँ पे मैं आपको जो पूरा का पूरा डिस्कशंस हैं वो देने वाला हूँ। सबसे पहली चीज़ आपको समझना होगा टाइटैनिक जहाज़ के बारे में। आपने सभी ने सुना होगा टाइटैनिक शिप के बारे में, और नहीं सुना है तो टाइटैनिक मूवी वगैरह देखी होगी, है ना, उसमें आपने देखा होगा टाइटैनिक शिप के बारे में कि एग्जैक्टली क्या हुआ था टाइटैनिक के साथ में। अगर वो भी नहीं पता है तो अब यहाँ पर ध्यान से सुनना। देखो बात है 1912 की, 1912 की। 1912 में ये जो जहाज़ है एक बड़े साइज़ का जहाज़, ये जहाज़ इंग्लैंड से न्यूयॉर्क की साइड में जा रहा था।
अब हुआ क्या, रास्ते में ही आइसबर्ग से टकराया, टकराने के बाद में यहाँ पर यह जहाज़ डूब गया। वैसे मैं आपको बता दूं, जब इस जहाज़ को बनाया गया था तो बनाने वाली कंपनी ने मेंशन किया था कि ये एक अनसिंकेबल जहाज़ होगा, कभी डूबेगा नहीं, लेकिन पहली यात्रा में यहाँ पर ये डूब जाता है, ठीक है, क्योंकि ये आइसबर्ग से टकराया, एक अनएक्सपेक्टेड सी चीज़ यहाँ पर देखने को मिली है। और एक सैड बात यहाँ पर यह है कि जिस समय पर यह आइसबर्ग से टकराया या डूबा, उस समय पर इस पूरे जहाज़ के अंदर में 2224 के आसपास पैसेंजर्स थे, 2224 पैसेंजर्स, जिसमें से 1500 लोगों की तुरंत जान चली गई थी। बाकी कुछ लोग यहाँ पर जैसे तैसे बच गए थे। अब क्या हुआ, ये जहाज़ डूब गया 1912 में। फिर उसको खोजा गया, यार कहाँ समुद्र में कौन से हिस्से में डूबा हुआ है ये, तो खोजते खोजते काफ़ी साल हो गए। उसके बाद 1985 में पता चल जाता है इसका। 1985 में पता चला कि अटलांटिक ओशन में कनाडा और साथ ही साथ में यूएस से कुछ सौ नॉटिकल माइल्स दूरी पर जो है ये जहाज़ डूबा हुआ है, ठीक है। और आज के समय पर कुछ इस प्रकार से जो पिक्चर्स वो आपको इंटरनेट पर देखने को मिलेंगे। समुद्र के अंदर टाइटैनिक जहाज़ इस प्रकार से आपको ये देखने को मिल जाता है, जो कि अभी के समय पर पूरी तरह से डूब चुका है। अब होता क्या है कि बहुत सारे जो अंडर वाटर टूरिस्ट्स हैं, जिन जिनकी दिलचस्पी होती है ऐसी चीज़ों को एक्सप्लोर करना, तो वो समुद्र के अंदर जाते हैं टाइटैनिक को देखने के लिए, ठीक है। और पता है टाइटैनिक को अगर घूमने जाना है किसी को तो उसके लिए एक बहुत बड़ा चार्ज लगता है। कितना बड़ा चार्ज? दो करोड़ रुपया। बिल्कुल दो करोड़ रुपए देने के बाद में एक इंसान अभी जाकर समुद्र के अंदर टाइटैनिक को देख सकता है, लेकिन समुद्र के अंदर चार किलोमीटर की गहराई में जाना पड़ेगा। उसके लिए क्या यूज़ किया जाता है, तो इतनी गहराई में जाने के लिए एक समरसेबल का यूज़ किया जाता है। अब दोस्तों एक बात यहाँ पे समझना, एक तो होती है सबमरीन और एक होता है समरसेबल। सबमरीन होती है हमारी जो पनडुब्बी, वो बहुत बड़े साइज़ की होती है, पता होगा। ये समरसेबल यहाँ पर बहुत छोटे साइज़ का होता है, है ना। दोनों में डिफरेंस है। मैंने थंबनेल में सबमरीन लिखा है बट वो एग्जैक्टली समरसेबल का ही हम बात कर रहे हैं। दोनों के बीच में एग्जैक्ट क्या डिफरेंस होता है वो भी मैं अभी थोड़ी देर में आपके साथ में डिस्कस करूँगा। तो इस प्रकार का समरसेबल है जिसको नाम दिया गया है टाइटन। तो अभी ना आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन भी बन सकता है कि रिसेंटली टाइटन कुछ नाम की चीज़ न्यूज़ में थी, ये क्या है? तो एक प्रकार का समरसेबल है। बात क्लियर हो गई, क्योंकि यही टाइटन गया था टाइटैनिक जहाज़ के आसपास लोगों को घुमाने के लिए, टाइटैनिक जहाज़ का दृश्य दिखाने के लिए। लेकिन होना क्या था कि 11 घंटे के अंदर अंदर इसको पानी के ऊपर आ जाना था वापस से। लेकिन जो जहाज़, जो शिप के साथ में ही गए थे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, देखो ये ऐसे समुद्र में अकेले तो छोड़ा जाएगा नहीं, एक जहाज़ जाएगा, है ना, एक बड़ा सा जहाज़ जाएगा, इस समरसेबल को अपने अंदर रख कर फिर समुद्र में वो जहाज़ रुक जाएगा और फिर उसके बाद में समरसेबल को उतारा जाएगा समुद्र के अंदर और वो समुद्र के अंदर जाएगा, टाइटैनिक को दिखाएगा और टाइटैनिक को दिखाने के बाद में लोगों को ये सीधा ऊपर आ जाएगा।
ठीक है, तो शिप का और इस समरसेबल का एक कनेक्शन होता है। लेकिन क्या हुआ कि जैसे ही इस शिप को छोड़ा गया समुद्र के, सॉरी इस समरसेबल को छोड़ा गया समुद्र के अंदर में, दो घंटे के अंदर अंदर इसका कनेक्शन टूट जाता है और फिर बवाल मच जाता है कि यार वो समरसेबल गया तो गया कहाँ, अभी तक उसका पता नहीं चला। ठीक है, तो ग्यारह घंटे में वापस आना था। और मैं आपको बता दूं ये बात है संडे की, जो अभी हमारा संडे निकला है ना, आज तो फ्राइडे हो गया, संडे में ये गए थे टाइटैनिक को देखने के लिए, इतने ज़्यादा दिन हो चुके हैं। और अभी तो ये भी बोला जा रहा है कि जो समरसेबल के अंदर ऑक्सीजन थी वो ऑक्सीजन भी ख़त्म हो गई होगी, अब तो ऑक्सीजन भी यहाँ पर लोगों को नहीं मिल रही होगी, तो कहीं ना कहीं लोगों की जो डेथ है वो हो चुकी होगी। इस प्रकार की जो बात है वो कई सारे आर्टिकल्स के अंदर में भी कंफर्म की जा रही हैं। तो ये था पूरा का पूरा मैटर टाइटैनिक को लेकर। ये बात आई होप आपको समझ में आ चुकी है। जो लोग गए थे इस पूरे टाइटन में बैठकर, उनमें से सारे के सारे ब्रिटिश बिलियनियर आपको देखने को मिलेंगे। ऑब्वियस सी बात है बिलियनियर ही होंगे, दो करोड़ रुपए देकर यहाँ पर इस प्रकार से ट्रैवल करने जा रहे हैं। कई सारे नाम पाकिस्तानी ताइकून भी हैं, शहज़ादा दाऊद, साथ ही साथ में इनके बेटे सुलेमान, इन दोनों के पास में भी ब्रिटिश सिटीज़नशिप है, ठीक है, यानी ब्रिटिश सिटीज़नशिप थी इनके पास में भी, ये आपने ध्यान में रखना है, ठीक है। अब ये नाम वगैरह कहीं पूछा नहीं जाने वाला है तो नहीं भी ध्यान रखोगे तो भी चलेगा, ठीक है, बस खाली जो टाइटन नाम है ये ज़रूर से ध्यान रखना। उसके बाद यहाँ पर एक सबमरीन ऑपरेटर पॉल हेनरी नाम है, जो व्यक्ति यहाँ पर इस पूरे के पूरे जो समरसेबल है इसको ऑपरेट कर रहे थे, इसको चला रहे थे, उनको मिस्टर टाइटैनिक के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि वो लंबे समय से ही इस प्रकार से समरसेबल के साथ में जो है इसको ऑपरेट करते हुए नजर आते हैं। बट हुआ क्या, कनेक्शन टूटा, कनेक्शन टूटने की वजह से ये सारे के सारे जो इशूज़ है वो नज़र आ रहे हैं। अब थोड़ा बहुत रिसर्च किया जा रहा है जिसके बेसिस पर बताया गया है कि जो समरसेबल अब की बार यूज़ किया गया है इस समरसेबल को प्रॉपर सर्टिफिकेशन वगैरह भी नहीं मिला था, ठीक है, ये भी एक प्रॉब्लम यहाँ पर दिखाई जा रही है। लेकिन अभी भी जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो जारी है। अलग अलग देश जो हैं यहाँ पे रेस्क्यू कर रहे हैं, अलग अलग देश ने यहाँ पे अपने जहाज़, अलग अलग जो इक्विपमेंट्स है वो सब यहाँ पे तैनात कर दिए हैं, ताकि जैसे भी कुछ भी पता चले हमें तो हम तुरंत यहाँ पर उनको, अगर वो उनका कुछ पता चलता है वो ज़िंदा है तो उनका पता लगाया जा सके, उनको निकाला जा सके। बट अभी समय अभी के समय पर जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा कम होती हुई नज़र आ रही हैं। जैसे आज के न्यूज़पेपर में आप देखोगे कई आर्टिकल्स हैं इसको लेकर, जैसे ये वाला आर्टिकल भी आप देख पा रहे होंगे कि इंडिया को भी टाइटन से एक सीख लेनी चाहिए। उसके बाद ये वाला आर्टिकल आपको देखने को मिलेगा कि जो ये पांच लोग गए थे वो कहीं ना कहीं यहाँ पर उनकी डेथ हो चुकी होगी, क्योंकि कहीं ना कहीं जो टाइटैनिक था, सॉरी जो टाइटन था, जो समरसेबल था, उसमें जो ऑक्सीजन है वो भी ख़त्म हो गया होगा। ये बात यहाँ पर मेंशन की जा रही है। चार किलोमीटर पानी के अंदर, ये कोई यहाँ पे मजाक नहीं है, क्योंकि जितना गहराई में आप जाओगे पानी के उतना ज़्यादा एटमॉस्फेरिक प्रेशर बढ़ता रहेगा। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि चार किलोमीटर गहराई में लगभग चार सौ गुना ज़्यादा एटमॉस्फेरिक प्रेशर को यहाँ पर फेस करना पड़ता है। Now anyway, कोई भी आर्टिकल निकल कर आता है इसको लेकर जो भी अपडेट्स आती हैं वो आगे मैं आपको बताता हुआ चलूँगा। लेकिन अभी थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन और बाकी है, इस वाले आर्टिकल को और पढ़ लो।
आपको ये भी पता होना चाहिए कि इंडिया ने भी इसी प्रकार का जो समरसेबल है वो बनाया है, और वो समरसेबल का नाम क्या है? मत्स्य 6000। क्या नाम है? मत्स्य 6000। मैंने आपको पढ़ाया है दो तीन बार, थंबनेल भी लगाया है, याद होगा। हम लोग इसका यूज़ करने वाले हैं समुद्रयान मिशन में। हम भी समुद्र के अंदर जाने वाले हैं। जाने के बाद में कुछ यहाँ पे समुद्र के अंदर की जो डिटेलिंग्स उनको एक्सप्लोर किया जाएगा, कुछ चीज़ें मिलती हैं तो उसको यहाँ पे कलेक्ट करके बाहर लेकर आया जाएगा। वो कैसे किया जाएगा? ये जो गोल्स आप देख पा रहे हो ना, यही है वो मत्स्य 6000, इसका यहाँ पर एग्जैक्ट यूज़ करने वाले हैं, लेकिन ये अगले साल होगा। तो उसके लिए पहले से ही कह सकते हो हमारे लिए लेसन्स आ चुके हैं कि भैया कहीं ना कहीं हमें बैकअप सेफ्टी भी रखनी होगी। जैसे अभी टाइटन के साथ में हो गया, इनके पास में कोई बैकअप सेफ्टी वगैरह नहीं थी, वैसा हमें कहीं भी कुछ भी नहीं करना है। ये हमारे लिए एक बहुत बड़ा लेसन है, हमें सीख कर चलना है, एक प्रॉपर बैकअप सेफ्टी रखनी है। क्योंकि यहाँ पर जो ये मत्स्य 6000 है, ये तीन इंडियंस को समुद्र की गहराई में लगभग 6000 मीटर्स की गहराई में इंडियन ओशन में लेकर जाने वाला है, ठीक है। और वहाँ पे जो भी इन्फॉर्मेशन है वो कलेक्ट करेगा, उसके बाद में वो इन्फॉर्मेशन बाहर लेकर आए लेकर आएगा। इससे हम लोग ब्लू इकॉनमी को प्रमोट करने के ऊपर एक मेजर फोकस रख रहे हैं। तो ये जो पूरा मिशन है ये हो सकता है दिसंबर 2024 या 25 तक हो, तो अभी अगले साल की बात की जा रही है, बट उसके लिए फिर भी यहाँ पे हमें बहुत सारे ट्रायल्स करने की आवश्यकता है। जितने ट्रायल्स कर सकते हैं, जितने पॉसिबल हो पाए उतने कर सकते हैं, तो वो बेटर रहेगा। इससे हमें एक क्लैरिटी मिल जाएगी कि एग्जैक्टली क्या होगा क्या नहीं होगा, ठीक है। तो और उसके पीछे यहाँ पर जो एक बैकअप प्लान है, यानी बैकअप सेफ्टी मेजर्स हैं, वो तो ज़रूर रखने होंगे। उसके ऊपर बार बार जोर दिया गया है, आर्टिकल में दो बार यहाँ पे कवर किया गया है। ये जो मत्स्य 6000 है, इसको किसने बनाया है? एन आई ओ टी ने बनाया है, that is National Institute of Ocean Technology, ठीक है। समुद्रयान मिशन के दौरान यहाँ पर इसका यूज़ किया जाने वाला है, समझ गए। तो यहाँ पे क्या सीख लेनी है वो भी मैंने आपको समझा दिया। उसके अलावा यहाँ पे जो ये पूरा मैटर है एग्जैक्टली जो न्यूज़ में चल रहा है वो भी हमने समझा। अब थोड़ा सा यहाँ पे समरसेबल और सबमरीन के बीच में जो डिफरेंस है वो जान लेना। देखो ये मैंने आपको नोट्स के फॉर्म में प्रोवाइड करवा दिया है, इसको प्लीज़ अपने पास में स्टोर करके रखना, पीडीएफ से डाउनलोड कर लेना, क्योंकि एग्जामिनेशन में पॉसिबिलिटी आपसे पूछा जाए कि समरसेबल और सबमरीन में डिफरेंस क्या है। समरसेबल छोटी साइज़ की होती है, जैसा मैंने अभी आपको बताया, बस खाली छोटे छोटे मिशंस के लिए यहाँ पर इनको सेट किया जाता है, है ना। कुछ लोगों को लेकर ये समुद्र के अंदर गहराई में जाकर कह सकते हो कि कुछ मिशंस ये कर सकती हैं। लेकिन जबकि सबमरीन्स जो है वो बहुत बड़े साइज़ की होती है, उनका मेन काम होता है बड़े बड़े ऑपरेशंस को चलाना। हमारी नेवी के पास में जो है इस प्रकार की जो सबमरीन्स हैं वो देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। और जो ये टाइटन था, अभी टाइटन के बारे में आपको बता ही चुका हूँ कि पाँच लोगों को ये लेकर चल सकता था समुद्र की गहराई में और 4000 मीटर की गहराई में ये पहुंच सकता था। तो अभी जो टाइटन है इसी की बात कर रहे हैं, ये अभी खो गया है, ये नहीं मिल पाया है। टाइटन किस चीज़ से बना हुआ है तो ध्यान रखना है, टाइटेनियम और कार्बन फाइबर से यहाँ पर इसको बनाया गया है। इस टाइटन का जो वज़न है वो लगभग 10,432 किलोग्राम है। इसकी जो स्पीड है लगभग थ्री नॉट्स यानी कि 5.5 किलोमीटर्स पर आवर के आसपास की यहाँ पर जो स्पीड है वो नज़र आती है।
और इस टाइटन को कहीं ना कहीं अपने एक जहाज़ के साथ में कम्युनिकेशन बनाकर रखना पड़ता है। जैसे मैंने आपको बताया ना, एक जहाज़ साथ में जाता है, उसका नाम था पोलर प्रिंस। तो पोलर प्रिंस साथ में गया था। अब उस जहाज़ पे से इस टाइटन को उतारा, फिर समुद्र में ये गया और जहाज़ और टाइटन का आपस में कनेक्शन था, लेकिन दो घंटे के अंदर अंदर कनेक्शन टूट गया। और जबकि यहाँ पर मेन गोल ये था कि जो टाइटन है वो ग्यारह घंटे के अंदर अंदर ऊपर आना था, लेकिन भेजने के बाद ही दो घंटे में कनेक्शन टूट गया और उसके बाद से अभी तक यहाँ पे इसका कोई अता पता नहीं चला है। अब ये समरसेबल्स और सबमरीन्स में क्या डिफरेंस होता है, वैसे आप मेजरली तो समझ ही चुके होंगे कि सबमरीन्स जो होती हैं उनकी स्पीड भी काफ़ी अच्छी होती है, सबमरीन्स जो है काफ़ी बड़ी साइज़ की होती हैं, काफ़ी लोग यहाँ पर उसमें बैठ सकते हैं। बट समरसेबल में ऐसा नहीं होता है, छोटे मिशंस के लिए यहाँ पर समरसेबल्स को यहाँ पर चलाया जाता है। नवाते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अब दोस्तों यहाँ पे छोटा सा आर्टिकल है, ज़्यादा कुछ खास बातें हैं नहीं, बट फिर भी जो भी है मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको पता होगा पीएम मोदी अभी यूएसए के विजिट पर गए हैं और यूएसए के विजिट के दौरान उन्होंने इंटरनेशनल डे ऑफ योगा का सेलिब्रेशन किया। उसके साथ साथ यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो बाइडन और साथ ही साथ में जिल बाइडन के साथ में भी कल ये जो मीटिंग है वो होती है वाइट हाउस में। ये पिक्चर वाइट हाउस का है। तो बोला जा रहा है कि इंडिया और यूएस ने कल के दिन कई सारे नंबर ऑफ जो एग्रीमेंट्स हैं उसका अनाउंसमेंट कर दिया है। जैसे इंडिया और अमेरिका दोनों साथ में मिलकर डिफेंस कॉपरेशन को लेकर वर्क करेंगे, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है। कौन कौन से कॉपरेशंस? डिफेंस कॉपरेशंस हो गया, क्रिटिकल एंड इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ हो गया, हेल्थ एनवायरनमेंट, वीज़ा हो गया, इस प्रकार के नए नए जो हमारे फील्ड्स हैं इन फील्ड्स में ये दोनों मिलकर काम करने वाले हैं, इंडिया और अमेरिका। उसके बारे में जो ये बात है वो की जा रही है कि अलग अलग सेक्टर में दोनों मिलकर कॉपरेट करेंगे। और साथ ही साथ में दोनों का कहना यह है कि चाहे वो यूएसए हो चाहे वो इंडिया हो, दोनों बड़ी बड़ी डेमोक्रेसीज़ हैं, डेमोक्रेसी जो है हमारी नसों में है, ये बात भी यहाँ पर मेंशन की जा रही है। ठीक है, बस इतनी सी इन्फॉर्मेशन, इसके अलावा कुछ अभी खास चीज़ें नहीं है। कुछ एक डिटेलिंग आर्टिकल आएगा, कुछ ज़्यादा इन्फॉर्मेशन निकल कर आएगी तो मैं आपको प्रॉपर नोट्स प्रोवाइड करवाऊंगा, डोंट वरी, आपको पता होगा हर चीज़ के रिगार्डिंग मैं आपको कुछ ना कुछ जो पॉइंट्स हैं वो प्रोवाइड करवा देता हूँ, बट अभी यहाँ पे कुछ ऐसी खास चीज़ें नहीं हैं। खैर आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। नाउ एक बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल आता है यहाँ पर, ये वाला, इसको आप GS paper number one history art and culture के पॉइंट ऑफ व्यू से लिंक कर सकते हो, प्लस इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी लिंक कर सकते हो। खबर क्या निकल कर आती है, हमारी केंद्र सरकार ने अप्रूवल दे दिया है कलाइगनर पेन मॉन्यूमेंट को। देखो Bay of Bengal, Bay of Bengal जो समुद्र वाला रीजन है, अगर मैं इंडिया का मैप ड्रॉ करूँ नीचे से तो ये हो गया हमारा पेनिनसुलर इंडिया, और इधर की साइड में आपको अरेबियन सी देखने को मिलेगा, इधर बे ऑफ बंगाल देखने को मिलेगा, यहीं पर तमिलनाडु देखने को मिलेगा, है ना। अब क्या है कि ये जो बेसिकली बे ऑफ बंगाल वाला रीजन जो समुद्र है, यहीं पर थोड़ा सा दूरी पर समुद्र के अंदर की साइड में ये जो है मॉन्यूमेंट बनाया जाएगा इस प्रकार का, जिस पे पेन, एक बहुत बड़ा सा जो पेन है आपको खड़ा हुआ दिखाई दे रहा होगा। इसको पेन मॉन्यूमेंट का नाम दिया गया है। किस नाम का? पेन मॉन्यूमेंट का। अब ये पेन मॉन्यूमेंट को लेकर लंबे समय से अप्रूवल की मांग की जा रही है। नाउ सारे के सारे जो अप्रूवल्स हैं वो अभी दे दिए गए हैं, अब जो है इसके ऊपर काम स्टार्ट हो जाएगा।
तो हुआ क्या है, हमारी यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट ने जो कोस्टल रेगुलेशन जोन वाले क्लियरेंस होते हैं वो दे दिए हैं। कोस्टल रेगुलेशन जोन क्लियरेंस क्या होता है आगे सब बताऊंगा मैं आपको, क्योंकि ये जो हमारा तट होता है ना, एक तट समुद्र के किनारे का, उसी पर्टिकुलर रीजन में ये बनाया जा रहा है। तो उसके लिए पहले कोस्टल रेगुलेशन जोन के ज़रिए क्लियरेंस लेना पड़ता है कि इसका कोई नेगेटिव इम्पैक्ट तो नहीं पड़ेगा, हमारे एनवायरनमेंट पे बुरा असर तो नहीं पड़ेगा, कोस्टल एरियाज़ में कोई डैमेज तो नहीं होगा। तो उसके लिए अप्रूवल लेना पड़ता है, बट वो अप्रूवल अभी ले लिया गया है। और उसके साथ साथ तमिलनाडु की सरकार का जो स्टेट वाला रेगुलेशंस अप्रूवल्स होते हैं वो भी मिल चुके हैं, स्टेट गवर्नमेंट के फाइनल अप्रूवल्स मिल चुके हैं, सारे अप्रूवल्स यहाँ पे हो चुके हैं। ठीक है, उसके बाद अब क्या होगा, जो ये डॉक्टर कलैंगनर पेन मॉन्यूमेंट है, इस मॉन्यूमेंट को यहाँ पे बनाया जाएगा चेन्नई के अंदर में। चेन्नई में खासकर मैरीना बीच से कुछ दूरी पर, जो मैरीना बीच है ना, उस बीच से कुछ दूरी पर समुद्र के जो बिचला बीच वाला हिस्सा है वहाँ पर बेसिकली इसको बनाने वाले हैं। अभी मैं आपको पिक्चर दिखाऊंगा, सब कुछ क्लियर हो जाएगा, जैसे आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। एक ब्रिज वगैरह है, पुल वगैरह है, लोग यहाँ पर इस प्रकार से आएंगे, घूम कर चले जाएंगे, इस मॉन्यूमेंट, पेन मॉन्यूमेंट को देख सकते हैं। अब बोला यह जा रहा है कि इससे पहले भी जैसे 19 जून को एक रेगुलेशन के ज़रिए इसको अप्रूवल मिल गया, इस प्रकार से पिछले साल से कई सारे अप्रूवल ये ले चुके हैं। क्योंकि आपको पता होगा कि भाई तट वाले रीजन में एक प्रोजेक्ट बनाया जा रहा है और उस प्रोजेक्ट का कोई भी एनवायरनमेंट के ऊपर नुकसान नहीं होना चाहिए, उससे पोल्यूशन का बढ़ावा नहीं होना चाहिए, तो हर चीज़ के लिए एक क्लियरेंस लेना पड़ता है। तो सभी चीज़ के लिए यहाँ पर क्लियरेंस ले लिया गया है। प्लस जो हमारे एनवायरनमेंट के सेक्शन के जितने भी मिनिस्टर्स हैं उनकी साइड से मेंशन कर दिया गया है कि भैया जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, जैसे अप्रूवल मिला है उसी अप्रूवल के अकॉर्डिंग काम चलना चाहिए। और अगर कोई भी नियम का उल्लंघन होता है तो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो ये पेन मॉन्यूमेंट है इसको जो ये अप्रूवल्स दिए गए हैं वो अप्रूवल्स कैंसिल भी हो सकते हैं। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है कि ये जो क्लियरेंस है वो सस्पेंड भी हो सकता है अगर जिस कंडीशन के बेसिस पर अप्रूवल दिया गया है उन कंडीशंस को फॉलो नहीं किया गया तो। अगर पॉल्यूशन करने को मना किया गया है वो तब भी हो रहा है, ये काम करने को मना किया गया है तब भी हो रहा है, तो कहीं ना कहीं वो क्लियरेंस सस्पेंड हो जाएगा, वो भी यहाँ पर बोला जा रहा है। ठीक है, आई होप आपको यहाँ पर ये जो बात है वो क्लियर हो चुकी होगी। ये बेसिकली बस एक डिज़ाइन दिखाया गया है पेन मॉन्यूमेंट का कि इस प्रकार से जो मॉन्यूमेंट है वो तैयार होगा, एक पेन जो है वो यहाँ पर बनाया जा रहा है। अगर जूम करके देखें तो कुछ इस प्रकार से यहाँ पर ये जो पिक्चर है पेन मॉन्यूमेंट का आपको ये जूम करके नज़र आएगा। और कैसे बन रहा है देखो, ये तो हो गया हमारा चेन्नई वाला रीजन, मरीना बीच, उससे ये समुद्र का हिस्सा जो यहाँ पर आप देखने को मिलेगा, यानी जो हमारा बे ऑफ बंगाल है। बे ऑफ बंगाल में थोड़ा सा आगे जाना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर एक ब्रिज भी बनेगा। ब्रिज बनने के बाद में इस प्रकार से यहाँ पर जो ये पेन वाला रीजन है जहाँ पर पेन मॉन्यूमेंट्स बनाया जाएगा, उस मॉन्यूमेंट का हिस्सा आपको देखने को मिलेगा। तो काफ़ी बड़े हिस्से में लोगों को चलना पड़ेगा, उसके बाद जाके वो जो है पेन मॉन्यूमेंट तक पहुँच पाएंगे, ऐसा यहाँ पर बोला जा रहा है।
लेकिन दोस्तों अभी आर्टिकल समाप्त नहीं हुआ है, अब असली चीज़ शुरू होती है। ये तो बस खाली आपने न्यूज़ पढ़ ली है कि यहाँ खबरों में क्या चल रहा है। अब मैं आपको मतलब कुछ ऐसी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए ना हमारे पास में, लिखित में होनी चाहिए। हाँ भाई आपने कुछ तैयार किया है, आज के Newspaper से नोट्स बनाए। Newspaper का upsc एस्पिरेंट के लिए पढ़ने का मतलब यही कि हाँ आपने Newspaper से कुछ ना कुछ निकाला है आज और पढ़ा है। केवल पढ़ लेना ऊपर ऊपर से और उसके बाद में यहाँ पर बंद करके रख देना, फिर आप समझ सकते हो कि कोई फ़ायदा नहीं है। अगर कुछ पढ़ना होगा दोबारा कि हाँ भाई ये कुछ न्यूज़ में आया था, मैंने यहाँ से कुछ नहीं निकाला लेकिन ये वापस से न्यूज़ में आ रहा है, है ना, तो एक बार पढ़ के हटा देना, ये आपने बिल्कुल नहीं करना है। कुछ अच्छे पॉइंट्स निकालने हैं, जैसे यहाँ पे मैं आपको कुछ स्टैटिक पॉइंट आपके सिलेबस का हिस्सा जो है इस आर्टिकल से लिंक करके बताने वाला हूँ। तो हुआ क्या कि जो हमारा expert appraisal committee, expert appraisal committee क्या होती है वो भी आपको बताऊंगा। इन्होंने फाइनल डिसीजन लिया और अप्रूवल दे दिया कि हाँ इस प्रकार का जो पेन मॉन्यूमेंट है वो बनाया जाएगा। अब ये जो मॉन्यूमेंट बनाया जा रहा है किसी की याद में बनाया जा रहा है, किसकी याद में? तो तमिलनाडु के एक फॉर्मर चीफ मिनिस्टर हैं, नाम है उनका के करुणानिधि, ठीक है। तो इनके लिए इन्हीं के नाम के ऊपर यहाँ पर जो ये मॉन्यूमेंट है ये बनाया जा रहा है, ठीक है। ये तमिलनाडु के फॉर्मर चीफ मिनिस्टर हैं और चीफ मिनिस्टर के साथ साथ राइटर भी थे, राइटर भी हैं, पोएट भी हैं, ओरेटर भी हैं, ठीक है। तो इन्हीं की याद में इस मॉन्यूमेंट को तैयार किया गया है। बात क्लियर हो गई है। अब जो ये मॉन्यूमेंट है इसका शेप एक बड़े से पेन की साइज़ में है, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, है ना। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इन व्यक्ति का जिनकी याद में बनाया जा रहा है इनका कंट्रीब्यूशन तमिल लिटरेचर में और कल्चर में बहुत ज़्यादा है, ठीक है। ये जो प्रोजेक्ट है इसका अनाउंसमेंट 2022 में कर लिया गया था। लगभग 81 करोड़ रुपीज़ लगेंगे इसको तैयार करने में। बे ऑफ बंगाल वाले एरिया में लगभग 8551 स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में यहाँ पर इसको बनाया जाएगा और जो मैरीना बीच है चेन्नई के अंदर में उससे 360 मीटर की दूरी पर यहाँ पर एग्जैक्ट इसका लोकेशन बताया जा रहा है। अब इसके फीचर्स क्या हैं, तो इस मॉन्यूमेंट में मेजरली यहाँ पर आप देख पाओगे काफ़ी सारे डिज़ाइंस हैं जो कि यहाँ पर तमिल हेरिटेज एलिमेंट्स को डिनोट करने वाले हैं, उसको दर्शाने वाले हैं। और पेन मॉन्यूमेंट, पेन को बनाना बेसिकली डायरेक्टली एक रिप्रेजेंटेशन है कि जो करुणानिधि हैं जिनकी याद में ये मॉन्यूमेंट बनाया जा रहा है, उनके जो अचीवमेंट थे पोइट्री में, लिटरेचर में, म्यूज़िक में, थिएटर में, हर सेक्शंस में जो उनके यहाँ पर कहीं ना कहीं अचीवमेंट्स थे, कॉन्ट्रीब्यूशन था, है ना, उसी के बेसिस पर यहाँ पर पेन को बनाना एक सही सुझाव यहाँ पर देखने को मिला। अब करुणानिधि कौन थे इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं, इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी के बारे में आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर करुणानिधि, इनको हम लोग कलाइनर के नाम से भी जानते हैं, इस वजह से यहाँ पर पेन मॉन्यूमेंट का नाम कलाइनर पेन मॉन्यूमेंट रखा गया है। तो इनका नाम कलाइनर भी है, ध्यान रखना है, एक आर्टिस्ट हैं। मतलब सौ से ज़्यादा किताबें यहाँ पर लिखी हैं, novels, short stories, biographies, essay, memoir, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हैं। साथ ही साथ में इन्होंने जो है तमिल सिनेमा में तमिल सिनेमा में कई सारे जो स्क्रीन प्लेज वगैरह हैं वो भी किए हैं, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर ये जो पेन मॉन्यूमेंट है, ये पेन मॉन्यूमेंट कहीं ना कहीं इनको ट्रिब्यूट देगा, इनको यहाँ पर इनकी याद में जो है कह सकते हो इनको ये बनाया जाएगा ताकि आगे जो है फ्यूचर जनरेशन्स जो है वो इससे इंस्पिरेशन ले सके।
ये तमिल राइटर से यहाँ पर इंस्पिरेशन ले सके, एक एक आर्टिस्ट से इंस्पिरेशन ले सके, उस बेसिस पर यहाँ पर इसको तैयार किया जा रहा है। लेकिन दूसरी तरफ यहाँ पे इस पेन मॉन्यूमेंट को बनाने के पीछे आलोचना भी चल रही है, क्रिटिसिज्म भी हो रहा है। आलोचना क्या चल रही है? आलोचना ये चल रही है कि अगर आप इसको बनाओगे तो कहीं ना कहीं इससे एनवायरनमेंट के ऊपर नुकसान होगा, प्लस कोस्टल एरियाज़ में जहाँ पे मछुआरों वगैरह को एक लाइवलीहुड सपोर्ट मिलता है, उनका जीवन व्यतीत कर रहे हैं, उन मछुआरों के लिए यहाँ पर कुछ भी नहीं बचेगा। प्लस कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ भी जो है इसका विरोध कर रही हैं। अब हुआ क्या है यहाँ पर, क्रिटिक्स का कहना यह है कि इससे सीधा सीधा एनवायरमेंटल डैमेज होने वाला है, मछुआरों की जो लाइफ है, लाइवलीहुड है, उसका एक बहुत बड़ा लॉस होने वाला है। प्लस जो कोस्टल एरियाज, तट वाला रीजन है, इसके आसपास के जो पीछे रीजन्स बने हुए हैं, शहर बने हुए हैं, वो कहीं ना कहीं डैमेज होने वाले हैं। इतना ज़्यादा यहाँ पर पॉल्यूशन क्रिएट होगा इसके बनाने के दौरान, ये एग्जैक्टली यहाँ पर बोला गया। ठीक है, तो कई सारे जो एनवायरमेंटल चैलेंजेस हैं वो आएंगे, इस प्रकार की जो बातें हैं वो बोली जा रही हैं। अब प्रेजेंट स्टेटस क्या है इसका वो समझ लेते हैं। तो इस प्रोजेक्ट को कई सारे क्लियरेंस की रिक्वायरमेंट थी, वो सारे क्लियरेंस मिल चुके हैं। एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री से भी क्लियरेंस मिल चुका है, कोस्टल रेगुलेशन जोन नोटिफिकेशन 2011 के अंडर भी ये क्लियरेंस मिल चुका है। प्लस यहाँ पर इस प्रोजेक्ट को तमिलनाडु की स्टेट की जो कोस्टल जोन मैनेजमेंट अथॉरिटी है उन्होंने भी यहाँ पर अप्रूवल दे दिया है। अब ये कोस्टल रेगुलेशन जोन है क्या जिसके थ्रू अप्रूवल मांग रहे हैं, ये मैं आपको थोड़ा सा ये समझा देता हूँ। देखो, ये भी बेसिकली यहाँ पर एक प्रकार का इंस्ट्रूमेंट, एक प्रकार की बॉडी ऐसी है जो कि ministry of environment, forest and climate change के अंडर में आती है। इस कोस्टल रेगुलेशन के नाम से आप समझ रहे हो, इसका मतलब यहाँ पर यह है कि जो तट वाला रीजन है, समुद्र के किनारे का रीजन है, उसको रेगुलेट करना, वहाँ पर कंट्रोल करना, उस पर्टिकुलर एरिया को यहाँ पर सपोर्ट करना। तो मेन मकसद यहाँ पर यह है कि वहाँ का डेवलपमेंट को रेगुलेट करना, ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाए कोस्टल एरियाज़ को। ठीक है, इसी वजह से यहाँ पर इस पूरे रूल्स एंड रेगुलेशन में कोस्टल एरियाज़ को चार कैटेगरीज में बांटा गया है। Coastal region zone one, zone two, zone three, zone four करके फोर करके यहाँ पर इस प्रकार से जो अलग अलग सेक्शन है वो बांटे गए हैं, ताकि इन कोस्टल एरियाज़ को यहाँ पे पूरी तरह से प्रोटेक्शन दी जा सके। तो अगर आपको कोस्टल रीजन में कोई भी प्रोजेक्ट बनाना है तो इस कोस्टल रेगुलेशन जोन नोटिफिकेशंस के थ्रू यहाँ पर एक अप्रूवल लेना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी बन जाता है। और इन्हीं के माध्यम से, यानी कि इस प्रकार के रूल्स एंड रेगुलेशंस के माध्यम से अलग अलग बॉडी बनाई गई है। कोस्टल जोन मैनेजमेंट अथॉरिटी एक प्रकार की बॉडी बनाई गई है, एक स्टैचुरी बॉडी है। स्टैचुरी बॉडी मतलब कानूनी तौर पर बनाई गई बॉडी, एक कानून के माध्यम से बनाई गई है, उसका नाम है एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986। ठीक है, इसके अंडर में इसको बनाया गया। तो main objective coastal zone management authority का वही है कि अगेन हमारे कोस्टल जो एनवायरनमेंट्स हैं, तट के आसपास का जो वातावरण है, उसकी सुरक्षा करना। ठीक है, अब ये कोस्टल जोन मैनेजमेंट अथॉरिटी जो है एक नेशनल लेवल की अथॉरिटी होती है, प्लस स्टेट लेवल की अथॉरिटी भी होती है। तो स्टेट लेवल और नेशनल लेवल दोनों की साइड से अप्रूवल मिल गया। मैंने आपको इसके बारे में बताया था कि तमिलनाडु की जो स्टेट लेवल वाली अथॉरिटी है उसको ने भी यहाँ पर क्या किया है, जो ये अप्रूवल है वो दे दिया है। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब जो नेशनल अथॉरिटी होती है, नेशनल अथॉरिटी का मेन काम होता है जो हमारे देश के लिए बनाई गई है प्रॉपर बॉडी, उसका मेन काम है एक नई नीतियों को, पॉलिसीज़, गाइडलाइंस वगैरह बनाना कि भैया कोस्टल जोन में क्या क्या करना है, क्या नहीं करना है, है ना, जिससे कोस्टल जोन के ऊपर कोई बुरा प्रभाव ना पड़े। और ऐसी यहाँ पर स्टेट अथॉरिटीज़ भी देखने को मिलती हैं। स्टेट अथॉरिटीज़ जो हैं वो भी यहाँ पर कहीं ना कहीं इसी प्रकार के रूल्स एंड रेगुलेशंस को एक पर्टिकुलर स्टेट में लागू करने का काम करती हैं। तो इनका बहुत रोल, बहुत बड़ा रोल है सस्टेनेबल डेवलपमेंट में, कोस्टल रीजन्स के डेवलपमेंट में, क्योंकि कोस्टल रीजन्स अगेन एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा माना जाता है। ठीक है, आई होप आपको ये जो बातें हैं काफ़ी अच्छे से क्लियर हो चुकी हैं। तो ये था, अब हुआ हमारा पूरा कंप्लीट आर्टिकल। आगे आते हैं ना दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करना वीडियो पे जो लाइक का बटन है उसको प्रेस कर देना। एक छोटा सा टारगेट है हमारा फाइव के प्लस लाइक्स का, जिसको आप अचीव करवा सकते हो। साथ ही साथ में मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, आपको ये प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे बारह हज़ार से ज़्यादा लोग मेरे साथ में ऑलरेडी जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो। ना अगले पेज पर आते हैं। अगले पेज पे ज़्यादा काम का आर्टिकल आपको ये वाला देखने को मिल जाएगा। ठीक है, ये वाले आर्टिकल में अगेन कुछ खास बातें नहीं हैं, बस क्या है जो यूएसए की एजेंसी है और इंडिया का एच ए एल है, that is Hindustan Aeronautics Limited, और यूएसए का जे ई एरोस्पेस, इन दोनों के बीच में कल के दिन एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है। और उस मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के तहत क्या होगा कि हमारा जो लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट होता है ना, उनके लिए इंजन चाहिए होता है, उस इंजन की मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में की जाएगी और उसमें मदद हमारी जे ई एयर एरोस्पेस करने वाला है। ठीक है, इस वजह से यहाँ पर हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के साथ में उसने एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग को साइन किया है ताकि हम अपने लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के इंजन्स को तैयार करवा सकें। ये बात है, इसको साइड में कर दो। अब आते हैं थोड़े काम की चीज़ के ऊपर। ये वो पिक्चर देख रहे हो आप ऊपर, इस पिक्चर में क्या दिखाया जा रहा है, पीएम मोदी पहुँचे हैं यूएस और अभी यहाँ पर अब गए हैं तो कुछ ना कुछ गिफ्ट लेकर गए होंगे। तो एक गिफ्ट यहाँ पर जिल बाइडन को वो दे रहे हैं। क्या गिफ्ट दे रहे हैं? लैब ग्रोन डायमंड, लैब में ग्रो किया हुआ डायमंड। ये इंपॉर्टेंट टर्म है, पॉसिबिलिटी है अगले साल इसके ऊपर प्रश्न देखने को मिले। रीज़न रीज़न ये था क्योंकि अब की बार बजट में भी यहाँ पर लैब ग्रोन डायमंड को लेकर एक अलग से सेक्शन रखा गया था। ये डायमंड हीरा ही है, जैसा आपके नॉर्मल हीरे होते हैं ना, जो हमने खुदाई के दौरान लेने पर निकालने पड़ते हैं, बहुत सालों बाद मिलियंस ऑफ टाइम लगता है उनको बनने में, है ना, उसके बाद यहाँ पर हीरा हमको मिलता है। वैसे हीरा होता है बिल्कुल सेम टू सेम, बट फ़र्क यहाँ पर यह है कि इसको लैब में उगाया जाता है, लैब में उगाया क्या, इसको बनाया जाता है एग्जैक्ट तरीके से। ठीक है, तो वो प्रकार का डायमंड अभी यहाँ पर जिल बाइडन को दिया है। अब क्या हुआ, ये दिया डायमंड तो इसकी खबर सब जगह चलेगी आज, पूरे सब जगह आपको देखने को मिलेगा, हर न्यूज़पेपर में कहीं पर फ्रंट पेज पर इस आर्टिकल कवर किया जाएगा, कहीं पर बैक पेज पर, लेकिन कवरेज ज़रूर मिलेगा। इससे क्या होगा कि इससे लैब ग्रोन डायमंड का प्रमोशन होगा, कहीं ना कहीं तो प्रमोशन होता हुआ नजर आएगा, और वही चीज़ यहाँ पे पीएम मोदी चाहते भी थे। इस चक्कर में उन्होंने लैब ग्रोन डायमंड उनको गिफ्ट किया। 7.5 कैरेट का इको फ्रेंडली ये लैब ग्रोन डायमंड है, इसमें कोई पोल्यूशन नहीं होता, जबकि जो हमें खुदाई के दौरान निकालना पड़ता है कार्बन एमिशंस बहुत ज़्यादा होते हैं, उसमें पोल्यूशन बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, तो पीएम मोदी ने यूएस की जो ये लेडी हैं जिल बाइडन, इनको अभी वेडनेसडे में लैब ग्रोन डायमंड जो कि सूरत की एक फैक्ट्री में, सूरत जो गुजरात में उसकी एक फैक्ट्री में इसको बनाया गया था। तो इसको बनाने के बाद में बिल्कुल नेचुरल डायमंड की तरह दिखता है ये, और इस डायमंड को गिफ्ट कर दिया गया। लैब ग्रोन डायमंड बहुत ज़्यादा डिमांड में है और अभी यहाँ पर इसको प्रमोट किया जाना चाहिए, उसके बेसिस पर कहीं ना कहीं आज जो है ये स्टेप उठता हुआ नज़र आ रहा है। नाउ अब अपन समझते हैं कि एग्जैक्ट तरीके से लैब ग्रोन डायमंड्स होते क्या हैं, क्योंकि ज़रूर से पता होना चाहिए, थोड़ा डायमंड इंडस्ट्री के बारे में पता होना चाहिए। जो मैं अब आपको बताने वाला हूँ उसको बहुत ध्यान से सुनना, ठीक है। मैं आपको पहले वाली न्यूज़ भी बता देता हूँ ताकि आपको और अच्छे से क्लैरिटी मिल जाए और चीज़ों को लिंक कर पाओ आप। तो हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमन जी, इन्होंने 2023-24 का जो बजट है, जो लेटेस्ट बजट है, इसके अंदर यहाँ पे फोकस किया था लैब ग्रोन डायमंड्स के ऊपर में, कि लैब ग्रोन डायमंड्स के ऊपर में जो सीड्स की कस्टम ड्यूटी होती है वो कम कर दी जाएगी ताकि यहाँ पे लैब ग्रोन डायमंड्स को ग्रो किया जाए। अब ये सीड का क्या रोल है, सीड वर्ड मैं बहुत ज़्यादा यूज़ करूँगा आगे, ध्यान रखना है। एक सीड चाहिए होता है लैब ग्रोन डायमंड को बनाने के लिए, ठीक है। इस प्रकार के डायमंड को बनाने के लिए एक बीज चाहिए होता है, बीज जैसे पौधा उगता है ना उसके लिए एक छोटा सा बीज चाहिए, वैसे ही डायमंड को बनाने के लिए एक बीज चाहिए होता है। उस बीज के ऊपर कस्टम ड्यूटीज़ लगाई जाती हैं। अब उस कस्टम ड्यूटी को कम कर दिया गया है, कम कर दिया गया है तो इससे क्या होगा, इसका डिमांड जो है बढ़ेगा और जो है कहीं ना कहीं यहाँ पर हम लोग लैब ग्रोन डायमंड्स को ज़्यादा मैन्युफैक्चर कर पाएंगे। ये एक मेजर फोकस रखा गया था अब की बार के बजट में, दैट इज़ 2023-24 का बजट। चलो अब आते हैं कि एग्जैक्ट होता क्या है। लैब ग्रोन डायमंड्स वो वाले हीरे होते हैं जिसको लैबोरेटरीज़ में यानी लैब के अंदर प्रोड्यूस किया जाता है, एक अलग से स्पेसिफिक टेक्नोलॉजी का यूज़ करके, है ना। देखने में ये नेचुरल डायमंड की तरह लगते हैं, लेकिन इसमें एक टेक्नोलॉजी यूज़ हो रही होती है। लैब ग्रोन डायमंड्स दो तरीके से बनाए जाते हैं, इसको बनाने के दो मेथड्स हैं। पहला मेथड है H P H T, very very important, high pressure high temperature. दूसरा जो मेथड है वो है C V D. C V D मतलब होता है केमिकल वेपर डिपोजिशन मेथड। तो दो मेथड से यहाँ पर लैब ग्रोन डायमंड्स को बनाया जा सकता है। अब high pressure high temperature method में क्या होता है ये समझते हैं। दोस्तों आप ये दोनों डायमंड देख रहे हो, ये वो डायमंड है इधर वाला जो खनन करके बनाया गया है, माइनिंग करने के बाद में निकाला गया है, और ये वाला लैब ग्रोन जो लैब में बनाया गया है। दोनों में कोई ज़्यादा डिफरेंस होता नहीं है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको ध्यान में रखना है कि इस डायमंड को बनाने के लिए एक छोटा सा बीज चाहिए होता है, छोटा सा, इतना ये थोड़ा सा जूम करके पिक्चर है तो थोड़ा आपको बड़ा दिख रहा है, बट छोटा सा बीज है, ठीक है। छोटा सा बीज आपको देखने को मिलेगा जिसका यूज़ होना है, क्योंकि एक आधार चाहिए, एक बेस चाहिए जिसके ऊपर ये पूरी चीज़ें बनेंगी। तो इसी एक बीज का यहाँ पर यूज़ किया जाएगा लैब ग्रोन डायमंड्स को बनाने के लिए। इसमें होता क्या है, high pressure high temperature method के अंदर में देखो एक छोटा सा डायमंड सीड लेंगे और डायमंड सीड को इस एक्सट्रीम कंडीशंस में रखेंगे, ठीक है। एक्सट्रीम कंडीशन में रखने के बाद में यानी कि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर में, बहुत ज़्यादा प्रेशर में रखा जाएगा। वैसे क्या होता है, नॉर्मली हम लोग ग्रेफाइट को डायमंड सीड के तौर पर यूज़ करते हैं, और नहीं तो फिर यहाँ पर जो डायमंड जो हमारा हीरा होता है उसी का एक छोटा सा टुकड़ा यूज़ कर लिया जाता है। नहीं, लेकिन फिर एक दूसरा कंडीशन ये भी है कि ग्रेफाइट को भी डायमंड सीड के तौर पर यूज़ किया जाता है, यानी ग्रेफाइट का एक बीज यूज़ किया जाता है।
उसके बाद में एक हाई प्रेशर में, हाई टेम्परेचर में रखा जाता है और जो आसपास के कार्बन्स होते हैं वो यहाँ पर क्या करते हैं, मिलकर हाई टेम्परेचर हाई उसमें हाई प्रेशर में जो कार्बन्स हैं वो आसपास के मिलकर यहाँ पे डायमंड की फॉर्म को बनाते हैं। बिल्कुल सेम प्रोसेस आपको केमिकल वेपर डिपोजिशन में भी देखने को मिलेगा। इसमें क्या होता है, एक छोटा सा डायमंड का सीड लेंगे, छोटा सा हीरे का एक छोटा सा बीज, छोटा सा टुकड़ा ले लिया नन्ना सा, और उसको लेने के बाद में सील्ड चैम्बर में डाल दिया। सील्ड चैम्बर में डालने के बाद में उसके अंदर कार्बन रिच गैसेस होती हैं जैसे मीथेन वगैरह है, ठीक है। अब उस गैस में डालने के बाद में क्या हो गया, उसको पकाया जा रहा है 800 डिग्री सेल्सियस के ऊपर में गर्म किया गया। अब गर्म करने के बाद में जो ये कार्बन रिच गैसेस हैं वो गैसेस कहीं ना कहीं यहाँ पर कह सकते हो कि जो छोटा सा बीज हमने डाला था डायमंड का उस पर चिपक चिपक कर चिपक चिपक कर एक डायमंड का फॉर्म ले लेंगे, डायमंड का शेप ले लेंगे। तो इस तरीके से यहाँ पे मतलब मैं आपको मोटा मोटा बता रहा हूँ कि कैसे लैब के अंदर डायमंड्स को बनाया जाता है। तो ये कुछ यहाँ पे प्रोसेसेस हैं। नाउ सवाल यहाँ पर यह है कि चलो हमने एक लैब ग्रोन डायमंड बना लिया, अब इसका यूज़ कहाँ पे कर सकते हैं? भाई आप नेचुरल डायमंड की तरह इसका यूज़ कर सकते हो, अलग अलग जगह पे यूज़ कर सकते हो, ठीक है। आप इंडस्ट्रियल पर्पज़ में यूज़ कर सकते हो, मशीन में, टूल्स में यूज़ कर सकते हो। प्लस ये जो डायमंड होता है, जो हीरा होता है, इसका हार्डनेस बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा ठोस होता है, बहुत ज़्यादा मजबूत होता है, क्योंकि आपको पता है हीरे की पहचान वही होती है जो टूटे ना, है ना। तो इस चक्कर में हम हीरे का कटर के तौर पर भी यूज़ करते हैं। आपने देखा होगा कई बार शॉप पर शीशे वगैरह काटे जाते हैं, उन कटर्स में भी यहाँ पर जो ये डायमंड है इसका यूज़ किया जाता है। ये शीशे को भी काट सकते हैं, बहुत शानदार कटर्स यहाँ पे माने जाते हैं, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई। तो यूज़ कैसे हो सकता है ये बात आपको समझ में आ गया। अब बात यहाँ पर है इंडियन डायमंड इंडस्ट्री के बारे में। भारत में कहाँ कहाँ पे डायमंड पाया जाता है, भारत की इंडस्ट्री कहाँ पर है, ये थोड़ा सा हम समझ लेते हैं, इंपॉर्टेंट है। देखो डायमंड इंडिया में दो डिपॉजिट्स, मतलब दो प्रकार के डिपॉजिट्स में यहाँ पर आकर होते हैं। खासकर सबसे मेन जो है इग्नियस वाले जो रॉक होते हैं, इग्नियस वाली जो चट्टानें होती है वहाँ पे खनन करके डायमंड निकाला जाता है। दूसरा एलुवियल वाली डिपॉजिट्स होती हैं। तो दो, दो प्रकार की डिपॉजिट्स होती हैं जहाँ से डायमंड पाया जाता है। इंडिया में डायमंड चार जगह से मिलता है, चार बड़े बड़े रीजन है। सबसे पहले साउथ इंडिया, साउथ इंडिया में आंध्र प्रदेश हो गया, उसके बाद अनंतपुरा, कदप्पा, गुंटूर, कृष्णा, उसके बाद महबूबनगर हो गया, कुरनूल डिस्ट्रिक्ट्स हो गए, ये सब रीजन्स हो गए साउथ इंडिया में जहाँ पर ये डायमंड पाए जाते हैं। सेंट्रल इंडिया में, हमारा इंडिया के पिछले हिस्से में, मध्य प्रदेश के अंदर में खासकर जो पन्ना बेल्ट है वहाँ पर डायमंड्स पाए जाते हैं। फिर उसके बाद में बेरादीन कोदावली एरिया जो है, यानी रायपुर डिस्ट्रिक्ट की बात की जा रही है। फिर तोकापल, दुगापल, यानी कि छत्तीसगढ़ वाले रीजन की बात की जा रही है। ये कुछ ऐसे एरियाज है छत्तीसगढ़ के बस्तर डिस्ट्रिक्ट में, यहाँ पर भी डायमंड्स पाए जाते हैं। फिर ईस्टर्न इंडिया में, ईस्टर्न इंडिया में खासकर उड़ीसा में, उड़ीसा के बाद यहाँ पर आप देख पाओगे उड़ीसा में भी खासकर जो महानदी और गोदावरी वैलीज़ हैं वहाँ पर ये डायमंड्स देखने को मिलेंगे। तो इंडिया में south India, central India, Chhattisgarh वाला रीजन और ईस्टर्न इंडिया में जो डायमंड्स हैं वो पाए जाते हैं। इंडिया दुनिया का largest cutting and polishing centre माना जाता है डायमंड्स का। देखो हमने खनन करके निकाला, ठीक है, हमने चट्टान से खनन करके निकाला। अब निकालने के बाद में उसको कट करना पड़ता है, कट करने के बाद में उसको पॉलिश करना पड़ता है, तब जाके वो डायमंड की शेप लेता है। तो दुनिया भर में भले ही डायमंड्स की भरपूर मात्रा में कह सकते हो प्रोडक्शन हो रही हो, मिल रहा हो डायमंड उनको, लेकिन उसकी कटिंग और पॉलिशिंग मेजरली इंडिया में होती है। और मैंने जैसा बोला, भारत दुनिया का सबसे बड़ा कटिंग और पॉलिशिंग सेंटर माना जाता है डायमंड्स का। लगभग 90% जो पॉलिश डायमंड्स होते हैं वो इंडिया में ही मैन्युफैक्चर होते हैं। मतलब मैं आपको पूरा दुनिया का बता रहा हूँ, दुनिया में जितने भी हीरे की पॉलिशिंग हो रही है उसकी 90% पॉलिशिंग इंडिया में हो रही है। और इंडिया फिर पॉलिश करने के बाद में एक्सपोर्ट करता है। दुनिया का जो पॉलिश डायमंड और जेम्स और ज्वेलरीज एक्सपोर्ट रही है उसमें 75% कंट्रीब्यूशन एक्सपोर्ट्स में इंडिया का है। इंडिया बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है इंपोर्ट के ऊपर ऑफ रफ जेम्स, यानी हम ऐसा रफ डायमंड इंपोर्ट कर लेते हैं, यानी कि ऐसी चट्टान से खोद के निकाला गया उसको रफ हम लोग बोलते हैं। अब उसको उसकी कटिंग की जाएगी, पॉलिशिंग की जाएगी। तो इंडिया में कटिंग और पॉलिशिंग इंडस्ट्री सबसे बड़ी इंडस्ट्री है, ठीक है। गुजरात में, मध्य प्रदेश में ये कटिंग पॉलिशिंग इंडस्ट्री सबसे ज़्यादा है। तो डायमंड और डायमंड की कटिंग और पॉलिशिंग सबसे ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करने वाली इंडस्ट्री है इंडिया में। इसको और ज़्यादा यहाँ पर बढ़ावा मिलेगा इससे। मैं आपको बता दूँ, इस इंडस्ट्री में लगभग पाँच मिलियन लोग आज के समय पर नौकरियाँ कर रहे हैं। उसके अलावा हमारी देश की जो जीडीपी है, इकॉनमी, अर्थव्यवस्था है, उसमें सेवन परसेंट का कंट्रीब्यूशन केवल इस डायमंड कटिंग और पॉलिशिंग इंडस्ट्री से आता है। सेवन परसेंट कॉन्ट्रीब्यूशन। भारत का जो टोटल एक्सपोर्ट हो रहा है उसमें 15 परसेंट का एक्सपोर्ट का कंट्रीब्यूशन इस डायमंड कटिंग एंड पॉलिशिंग की साइड से आ रहा है। तो आप इमेजिन कर सकते हो कि हाँ, एक ह्यूज इंडस्ट्री की कैटेगरी में इसको रखा जा सकता है। तो आर्टिकल देख रहे हो कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। काफ़ी कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिला है इसके बेस के अंदर में, इसका बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन के अंदर में। हमें एक बात याद आ रही है, काफ़ी लोग ना कमेंट करते हैं वीडियो के नीचे कि सर आज वीडियो थोड़ा सा लेट आया है। देखो आज, हाँ आज तो वैसे लेट हो ही गया है क्योंकि मेरे ईयर में प्रॉब्लम थी यार, सुबह ना कान में बहुत ही ज़्यादा दर्द हो रहा था और सुना अभी भी मेरे को यहाँ पे सही से सुनाई नहीं दे रहा है, जो मैं बोल रहा हूँ वो भी मुझे सही से सुनाई नहीं दे रहा है, पता नहीं कान कैसे बंद हो गए दोनों यार। और होने के बाद में दर्द भी बहुत ज़्यादा हो रहा है, थोड़ी थोड़ी देर में आंसू निकल जा रहे हैं, इतना तेज़ दर्द हो रहा है। लेकिन कोई बात नहीं, वीडियो आना था, थोड़ा सा डिले आ गया, लेकिन कोई बात नहीं, थोड़ा मैं मेडिसिन खा के थोड़ा लेट गया था, देखा आराम मिलता है तो उसके बाद मैंने वीडियो को रिकॉर्ड करना स्टार्ट किया है। काफ़ी लोग बोलते हैं कि सर हम लोग इधर उधर से वीडियो देख लेते हैं, न्यूज़पेपर पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद जब आपका वीडियो आता है वीडियो देखते हैं, तो उसके बावजूद भी हमें इतनी सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिल जाती है, तो उसका क्या करना है। देखो इन्फॉर्मेशन इसलिए मिलती है क्योंकि आप upsc की प्रिपरेशन कर रहे हो, तो upsc में आपको ज़्यादा डेप्थ में जाना ज़रूरी है, जैसा हर बार upsc की डिमांड, जैसे अब की बार भी इस प्रकार की डिमांड देखने को मिली है। एनीवे नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं और डेप्थ में यहाँ पे कवर करेंगे। ये वाला आर्टिकल तो मैं स्टार्टिंग में डिस्कस कर ही चुका हूँ समरसेबल के बारे में, इंडिया का समुद्रयान मिशन मत्स्य के बारे में। स्टार्टिंग में जो थंबनेल वाला आर्टिकल डिस्कस किया था वहीं पर मैं आपको बता दिया था। ये वाले आर्टिकल को कवर कर लेते हैं। एक बॉडी है जिसका नाम है N C D R C, एनसीडीआरसी की फुल फॉर्म है national consumer disputes redressal commission. आप हो, मैं हूँ, हमारे साथ में कोई डिस्प्यूट होता है, हमारे को कोई परेशानी है, तो आप अपनी कंप्लेंट्स को सीधा इस एनसीडीआरसी को दे सकते हो, इस कमीशन को दे सकते हो, ये एक्शन लेगा। और फिर उसके बाद में जिस कंपनी ने आपके साथ में जो किया है, आ, मतलब परेशान किया है, उसके ऊपर ये फ़ाइन चार्ज कर सकता है। लेकिन जो मैटर है वो एक करोड़ से ऊपर का होना चाहिए। खैर अभी इसके बारे में बताऊंगा आगे, बट मैटर हुआ क्या है वो समझते हैं। देखो हुआ क्या, आईवीएफ के बारे में आपने सुना होगा। आईवीएफ है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, जिसको मतलब बोलते हैं ना आर्टिफिशियल तरीके से एक बच्चे को डेवलप करना है ना, वो आईवीएफ मेथड से किया जाता है। ठीक है, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी, जिसको हम लोग आर टेक्नोलॉजी बोलते हैं, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन भी बोलते हैं, टेस्ट ट्यूब के माध्यम से बेबी पैदा होता है, है ना, वो यहाँ पर आईवीएफ टेक्नोलॉजी है। हुआ क्या कि वेस्ट दिल्ली के अंदर में एक हॉस्पिटल है, उस हॉस्पिटल ने कहीं ना कहीं आईवीएफ टेक्नोलॉजी को लेकर जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनका उल्लंघन कर दिया है। हैदराबाद से एक कपल गए थे, हस्बैंड वाइफ थे। अब यहाँ पर ये कपल गए थे आईवीएफ का यूज़ करवाने। आईवीएफ से यहाँ पर आ, कह सकते हो कि जैसे पहले मैं आईवीएफ होता क्या ये बता देता हूँ ताकि आपको ये मैटर ही क्लियर हो जाए। देखो आईवीएफ में एक आर्टिफिशियल तरीके से बेबी को प्रोड्यूस किया जा सकता है। कैसे? तो यहाँ पर एक महिला होंगी और एक साथ में पुरुष होंगे, ये कपल हैं बेसिकली। अब ये जो कपल होता है ना, इनमें कोई रीज़न होता है, क्या रीज़न हो सकता है वो भी आपको बताऊंगा। तो किसी रीज़न की वजह से यहाँ पर इनको आईवीएफ टेक्नोलॉजी का यूज़ करना पड़ रहा है। तो जैसे यहाँ पर आईवीएफ टेक्नोलॉजी में होता है क्या है कि फ़ीमेल का यहाँ पर एग लिया जाता है, फीमेल का जो एग है वो लिया जाएगा और मेल का स्पर्म लिया जाएगा। तो फीमेल का एग और मेल का स्पर्म दोनों को यहाँ पर प्रिपेयर किया जाएगा, दोनों का कॉम्बिनेशन तैयार किया जाएगा। कॉम्बाइन करने के बाद में इससे क्या होगा, इससे जो फीमेल वाला एग है वो फर्टिलाइज हो जाएगा। फर्टिलाइज होने का मतलब है अब वो जो एग है वो धीरे धीरे एक बच्चे का शेप लेना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, यही तो होता है, सीमेन के साथ में एग फर्टिलाइज होता है, उसके बाद में यहाँ पर वो जो एग है वो बच्चे का शेप लेता है। तो बस यहाँ पे प्रोसेस में क्या हुआ है, एग को पहले फीमेल के अंदर से बाहर निकाला, एग को निकालने के बाद में यहाँ पर एक सीमेन के प्रिपरेशन के साथ में उसको यहाँ पर मिला दिया, और मिलाने के बाद में यहाँ पर स्पर्म प्रिपरेशन के साथ में मिलाने के बाद में कह सकते हो वो जो एग है वो फर्टिलाइज हो गया। और एग फर्टिलाइज होने के बाद में यहाँ पर इस प्रकार से धीरे धीरे जो एम्ब्रियो डेवलपमेंट है वो स्टार्ट हो जाएगा। एम्ब्रियो डेवलपमेंट यहाँ पर आप देख पाओगे इस प्रकार से यहाँ पर जो एग था ना वो फर्टिलाइज होने के बाद में एक बच्चे का शेप लेने लगेगा। और जैसे यहाँ पर फोर्थ स्टेप में थोड़ा थोड़ा ये डेवलप हो जाएगा, एग फर्टिलाइज हो जाएगा, उस एग को वापस से यहाँ पर अपने ही प्लेस पर लगा दिया जाएगा, अपने ही प्लेस पर वहाँ पे उसको लोकेट कर दिया जाएगा एग को। अब क्या हुआ, वो एग फर्टिलाइज हो गया, धीरे धीरे यहाँ पर वो बच्चे की शेप ले लेगा और वो महिला प्रेग्नेंट हो जाएगी। ठीक है, यहाँ पे कुछ एक महीने बाद, डेढ़ महीने बाद वो चीज़ें यहाँ पर नजर आएंगी। ठीक है, जो फर्टिलाइज एग है वो फर्टिलाइज एग चार वीक में, चार सप्ताह में ऐसा बन जाता है, फिर दस सप्ताह में यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा बेबी का शेप होगा, सोलह सप्ताह में ऐसा, और बीस सप्ताह में यहाँ पर आप देख पाओगे इस प्रकार से यहाँ पर एक बेबी का शेप बनने लगता है इस फर्टिलाइज्ड एग का। ये बात आपको समझ में आई। लेकिन ये प्रोसेस कैसे किया जा रहा है, आर्टिफिशियल तरीके से किया जा रहा है, ये आपको समझ में आना चाहिए।
सवाल यहाँ पर यह है कि करवाते क्यों हैं, इसकी ज़रूरत क्या है, जब एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है उसके बाद भी आर्टिफिशियल प्रोसेस है, यहाँ पर ये क्यों किया जा रहा है। तो एक महिला को आईवीएफ की ज़रूरत क्यों पड़ती है, मैं आपको ये समझाता हूँ। क्योंकि कई सारे केसेस ऐसे होते हैं जहाँ पर जो महिला है ना, उनका फैलोपियन जो ट्यूब है वो डैमेज हो जाता है, फैलोपियन ट्यूब डैमेज। अब फैलोपियन ट्यूब डैमेज की वजह से जो फर्टिलिटी है महिला के अंदर में वो नहीं हो सकती है, मतलब एग जो है वो तो बिल्कुल फर्टिलाइज नहीं हो सकता, ये यहाँ पर बोला गया है। फैलोपियन ट्यूब अगर ब्लॉक हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा, और ये कॉमन प्रॉब्लम है, है ना। फैलोपियन ट्यूब कई सारी महिलाओं में यहाँ पर इस प्रकार से ब्लॉकेज में या फिर कह सकते हो कि डैमेज होता हुआ नजर आता है। तो डैमेज्ड और ब्लॉक्ड फैलोपियन ट्यूब्स एक कॉमन कॉज है, एक कॉमन कारण है फीमेल इनफर्टिलिटी का, जिससे यहाँ पर ए, कह सकते हो कि महिला है वो प्रेग्नेंट नहीं हो पाती है। क्योंकि यहाँ पर इसी फैलोपियन ट्यूब के अंदर में लोकेशन है जहाँ पर जो स्पर्म है वो विमेन के एग को फर्टिलाइज़ करता है, एग को फर्टिलाइजेशन वहीं पर मिलता है। तो अगर ट्यूबल ही ब्लॉक हो, ब्लॉक हो जाएगा, है ना, ये ट्यूब ब्लॉक हो जाएगा, डैमेज हो जाएगा, तो इससे यहाँ पर फर्टिलाइजेशन होना कह सकते हो कि पॉसिबल नहीं है। अब ये जो ये ट्यूब है ये ब्लॉक होने के पीछे कई सारे कारण हैं, इन्फ्लेमेटरी डिजीज़ की वजह से, एंडोमेट्रियोसिस, प्रीवियस सर्जरीज अगर कोई हुई हैं, है ना, तो इसकी वजह से भी यहाँ पर डैमेज हो सकता है। तो मेन कारण यही है कि इस डैमेज की वजह से फिर आईवीएफ का यूज़ करना पड़ता है। आईवीएफ में यहाँ पर कह सकते हो वो जो कपल हैं वो कपल इस वाले प्रोसेस का यूज़ करते हैं, ठीक है। यहाँ पर जो फीमेल है उनका एग लिया जाएगा और इधर मेल जो है हस्बैंड है उनका यहाँ पर स्पर्म लिया जाएगा। दोनों का प्रिपरेशन तैयार करने के बाद में एग को वापस से रिलोकेट किया जाएगा। तो ये प्रोसेस मेनली यूज़ किया जाता है, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई। तो ये ज़्यादातर यहाँ पर सिचुएशन है कि जब यहाँ पर एक महिला को आईवीएफ की आवश्यकता होती है। अब देखो यहाँ पर हुआ क्या, यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो हैदराबाद के जो कपल थे ना वो पहुँचे दिल्ली में इस प्रकार की आईवीएफ का मेथड का यूज़ करने के लिए, हो गया। लेकिन यहाँ पे हुआ क्या कि जो डोनर का सीमेन है, जो सीमेन यहाँ पर यूज़ किया गया है वो सीमेन यहाँ पर उनके हस्बैंड का है ही नहीं। तो जो कपल थे, जो महिला में यहाँ पर उनका एग जो फर्टिलाइज़ किया गया, वैसे वो हस्बैंड के सीमेन से करना था, बट वो हस्बैंड का सीमेन नहीं था। ये जो है कहीं ना कहीं प्रॉब्लमेटिक हो गया। अब ये जो केस है ये सीधा पहुंचता है किसके पास में, ये पहुंचता है एनसीडीआरसी के पास में, या national consumer dispute redressal commission के पास में। और इन्होंने यहाँ पर डेढ़ करोड़ रुपए का जो फाइन है वो डाल दिया है इनके ऊपर में, क्योंकि ये एक अनएथिकल प्रैक्टिस है, ये बिल्कुल भी सही नहीं है और ये कह सकते हो यहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशंस के पूरी तरह से खिलाफ में है। जब प्रॉपर रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं तो उसके खिलाफ में क्यों जाना। तो इस कमीशन ने यहाँ पर डेढ़ करोड़ रुपये का जो फाइन है वो मारा है अनएथिकल प्रैक्टिस यहाँ पर बोलते हुए। समझ गए इस बात को। और ऐसा केस पहले भी हुआ था, मैं आपको बता दूं, एनसीडीआरसी ने एक बार और ऑर्डर दिया था। मैं आपको बताऊं, एक प्रियंका टंडन नाम है यहाँ पर, नाम जो है मतलब बदल दिया जाता है, कुछ और नाम होगा, नाम जो है चेंज कर दिया जाता है। बट ये केस था 2008 का। तो उस समय पर भी जो है मिसेस टंडन है अपने हस्बैंड के साथ में एक हॉस्पिटल जाती हैं दिल्ली के अंदर में, भाटिया ग्लोबल हॉस्पिटल, और वहाँ पे आईवीएफ प्रोसीजर का यूज़ करवाती हैं। ये बात ही 15 अक्टूबर 2008 की, भाई यहाँ पर सारा काम हो गया, स्पर्म का इंजेक्शन हो गया, है ना, और यहाँ पर एम्ब्रियो का एम्ब्रियो को फर्टिलाइज़ करने के बाद में वापस से मिसेस टंडन के वॉर्म में ट्रांसफ़र कर दिया गया। लेकिन यहाँ पे प्रेगनेंसी भी हो गई कुछ महीने बाद, और उन्होंने यहाँ पर दो जुड़वा लड़कियों को जन्म दिया, ठीक है। अब क्या होता है कि जो जुड़वा लड़कियाँ होती हैं ना, उनका ब्लड ग्रुप अलग होता है। उन लड़कियों का जो ब्लड ग्रुप है वो होता है ए बी पॉजिटिव, मिसेस टंडन का होता है बी पॉजिटिव और उनके हस्बैंड का होता है ओ नेगेटिव। इससे यहाँ पर थोड़ा सा शक होने लगा पैटर्निटी के ऊपर कि यहाँ पर ये जो सीमेन का यूज़ किया गया था एग्जैक्टली आईवीएफ के अंदर में वो उनके हस्बैंड का था या नहीं। तो ये यहाँ पर टेस्टिंग करवाई गई और टेस्टिंग करवाने के बाद यहाँ पर पता चला कि वो उनके हस्बैंड का सीमेन नहीं था, यानी कि इनके जो हस्बैंड थे वो यहाँ पर एक बायोलॉजिकल फादर उन ट्विन गर्ल्स के नहीं थे। तो ये अगेन यहाँ पर हॉस्पिटल से इतनी बड़ी बड़ी यहाँ पर गलतियाँ होती चली जा रही हैं। तो उन कपल ने एक कंज्यूमर कंप्लेंट किया और क्लेम किया दो करोड़ रुपए इस चीज़ के लिए, इस कह सकते हो कि यहाँ पर गलती के लिए, क्योंकि इससे कुछ भी हो सकता है ना यार, क्योंकि कोई दूसरे व्यक्ति का जो स्पर्म प्रिपरेशन है उसका आप यूज़ कर दो तो इससे कहीं ना कहीं अगर उस व्यक्ति में कोई जेनेटिकल प्रॉब्लम्स है, जेनेटिक डिजीज़ है, तो वो जेनेटिक डिजीज़ सीधा बच्चे में ट्रांसफ़र हो सकती हैं। ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पर मैंशन की जा रही हैं। खैर आई होप आपको यहाँ पर जो पूरा मैटर है वो एग्जैक्ट समझ में आ चुका है कि क्या क्या इशू पूरा चल रहा है। आईवीएफ आपको समझ में आ ही चुका है। नाउ अब थोड़ा सा एनसीडीआरसी के बारे में पढ़ लेते हैं। एनसीडीआरसी एग्जैक्ट क्या है। तो ये जो बॉडी है इसको बनाया गया था ताकि यहाँ पर एक इनएक्सपेंसिव यानी कि ज़्यादा कोई पैसा ना लिया जाए और जल्दी से यहाँ पर एक कंज्यूमर के डिस्प्यूट्स को निपटाया जा सके। ठीक है, एक क्वासी जुडिशियल बॉडी है, क्वासी जुडिशियल कमीशन है, इसका मेन काम कह सकते हो जैसे जजेस का मेन काम होता है उस प्रकार का काम इसका भी देखने को मिलेगा, जिसको 1988 में बनाया गया था। कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के तहत यहाँ पर इस बॉडी को तैयार किया गया। ये जो कमीशन है इस कमीशन को यहाँ पर हेड किया जाता है एक सिटिंग और रिटायर्ड जज के थ्रू, यानी सुप्रीम कोर्ट के एक जज हो सकते हैं, एक रिटायर्ड जज हो सकते हैं या फिर तो उनके थ्रू यहाँ पर ये कमीशन हेड किया जाता है। इसके प्रोविजन क्या है तो कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंदर में सेक्शन 21 ही बोलता है कि जो एनसीडीआरसी है इसके कई सारे इसके पास में पावर्स हैं। जैसे कोई कंप्लेंट है जिस कंप्लेंट की वैल्यू एक करोड़ से ज़्यादा है तो उस प्रकार की कंप्लेंट को यहाँ पर हैंडल करने का काम करता है ये। उसके अलावा यहाँ पर कोई व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा परेशान है एनसीडीआरसी के ऑर्डर से तो वो यहाँ पर उस आ, उस ऑर्डर के खिलाफ अपील कर सकता है। मान लो एनसीडीआरसी का ऑर्डर भी सही नहीं आया, इस कमीशन ने भी यहाँ पर इस कमीशन के ऑर्डर से यहाँ पर कोई सेटिस्फाई नहीं हुआ तो वो सीधा अपील कर सकता है इसके लिए ऊपर तीस दिन के अंदर अंदर सुप्रीम कोर्ट में यहाँ पर अपील कर सकता है, ऐसा यहाँ पर बोला गया। ठीक है, उसके अलावा यहाँ पर इस एक्ट के जो प्रोविज़न है ये गुड्स और सर्विसेज दोनों के लेकर होते हैं। अगर कोई गुड्स को लेकर किसी कंज्यूमर को कंप्लेंट हो रही है या किसी की सर्विस को लेकर कोई कंप्लेंट है तो दोनों ही चीज़ों को हैंडल किया जा सकता है। और इसके अंदर एक अपीलेट अथॉरिटी भी है। यहाँ पे बोला जा रहा है कि अगर एक कंज्यूमर जिन्होंने अपनी कंप्लेंट दर्ज करवाई थी वो यहाँ पर इस डिस्ट्रिक्ट फोरम के डिसीजन से सेटिस्फाई नहीं है तो वो उसको अपील कर सकते हैं स्टेट कमीशन के पास में। और यहाँ पे आप कह सकते हो फिर उसके बाद स्टेट कमीशन से भी सेटिस्फाई नहीं है तो वो यहाँ पर एक नेशनल कमीशन के पास में भी जा सकते हैं। ठीक है, मतलब ये अपीलेट अथॉरिटीज़ हैं, आप ऊपर भी जा सकते हो अपने इस प्रॉब्लम को लेकर एग्जैक्ट यहाँ पर मेंशन किया जा रहा है।
नौ आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। तो बिजनेस सेक्शन पर हमारे इकॉनमी वाले पेज पर एक छोटा सा आर्टिकल देखने को मिल जाता है और आज काम का आर्टिकल और आखिरी आर्टिकल यही देखने को मिलेगा। यहाँ पे मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में डिस्कशन किया जा रहा है। तो जो हमारे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर हैं शक्तिकांता दास जी, जिनका आपको पिक्चर नज़र आ रहा होगा, इन्होंने बोला है कि अभी हमारी जो काम है वो हमने आधा ही काम पूरा किया है, क्योंकि अभी इन्फ्लेशन को हम थोड़ा कंट्रोल कर पाए। वैसे जो नॉर्मल हमारी महंगाई का टारगेट जो रहता है ना, वो रहता है फोर प्लस माइनस टू का, ठीक है, फोर प्लस माइनस टू का मेन मेन टारगेट है हमारा, यानी जो महंगाई है वो ज़्यादा से ज़्यादा दो परसेंट हो, सॉरी ज़्यादा से ज़्यादा से ज़्यादा छः परसेंट हो और कम से कम दो परसेंट हो, इस दो से छः परसेंट के बीच में महंगाई रहनी चाहिए। लेकिन पिछले कुछ महीनों से लगातार महंगाई छः परसेंट से ऊपर चल रही थी, ठीक है। लेकिन अभी लास्ट दो तीन महीनों में क्या हुआ है, थोड़ा इंप्रूवमेंट हुआ है। इंप्रूवमेंट ये हुआ है कि महंगाई को कंट्रोल किया गया और इस दो से छः परसेंट के टारगेट के अंदर में लेकर आया गया। तो आरबीआई के जो गवर्नर दास हैं, मतलब आरबीआई गवर्नर है ना शक्तिकांता दास, इनका कहना यहाँ पर यह है कि अभी आरबीआई ने आधा काम किया है इन्फ्लेशन से लड़कर, पूरा काम नहीं हो पाया है। हमारा पूरा काम यहाँ पर यह है कि हमें पूरी तरह से इन्फ्लेशन के ऊपर लगातार निगरानी बनाकर रखनी पड़ेगी, नहीं तो फिर ये वापस से ऊपर नीचे होता रहेगा। कई सारे ऐसे इवेंट आ रहे हैं, El Nino event, weather patterns change हो रहे हैं, जिसकी बेसिस पर कहीं ना कहीं जो महंगाई के ऊपर इम्पैक्ट है वो पड़ता हुआ नजर आ सकता है। तो हमें कहीं ना कहीं इन्फ्लेशन पर लगातार निगरानी बनाकर रखनी पड़ेगी ताकि हम इसको मेंटेन करके चल सकें और टू से लेकर सिक्स परसेंट के बीच में जो हमारे टारगेट्स हैं उसको यहाँ पर उसके अंडर में इन्फ्लेशन को बनाकर रख सकें, ठीक है। इस प्रकार की बातें मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की साइड से मेंशन की गई है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की जो जॉब है, मतलब आ, गवर्नर दास जी ने बोला है कि मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की जो जॉब है, जो उन्होंने काम किया है बढ़िया किया है, इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया, बट अभी भी यहाँ पर इसके ऊपर निगरानी रखना बाकी है। तो यहाँ पर डायरेक्टली जो काम की चीज़ निकल कर आती है वो है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। क्या है मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी, आओ समझ लेते हैं। देखो, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी को बनाया गया था reserve bank of India act के 1934 के तहत सेक्शन 45 ZB के अंदर में यहाँ पर इसको तैयार किया गया। जो हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट है, हमारी केंद्र सरकार के पास में सारी पावर होती है कि वो छः मेंबर्स की एक मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी को बना सकते हैं। और इस मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है, वही इन्फ्लेशन जो महंगाई है उसको मेंटेन करना, प्लस यहाँ पे कुछ अपने जो इंटरेस्ट रेट्स वगैरह होते हैं वो डिफाइन करना कि भैया क्या ब्याज का दर रहेगा, वो सारी चीज़ें डिसीजंस लेने के काम मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के होते हैं। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में कौन कौन होता है, तो देखो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के लेकर जो हमारा सेक्शन 45 ZB है ना, वो ये बोलता है कि इस कमेटी में टोटल छः मेंबर्स होते हैं। उन छः मेंबर्स में कौन कौन से छः मेंबर्स होते हैं, सबसे पहले आरबीआई के गवर्नर जैसे Shaktikanta Das ji ex officio chairperson बनेंगे, यानी आरबीआई के गवर्नर भी हैं प्लस यहाँ पे मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के चेयरपर्सन भी बनेंगे। दूसरा, आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर यहाँ पर कह सकते हो वो भी एक मेंबर रहेंगे, प्लस यहाँ पे एक और बैंक का ही ऑफिसर रहेगा जिसको हमारी केंद्र सरकार नॉमिनेट करेगी। तो ये बेसिकली यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट पर्सनस होते हैं इस मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी में। और बाकी तीन कौन कौन हो गए, क्योंकि होते तो छः हैं, तीन तो आपको पता चल गया, बाकी तीन पर्सनस यहाँ पे हमारी केंद्र सरकार अपॉइंट करती है, है ना।
बाकी वो तीन पर्सनस होते हैं जिनको प्रॉपर नॉलेज होती है इकॉनमी की, प्रॉपर नॉलेज होती है बैंकिंग की, फाइनेंस की, मॉनेटरी पॉलिसीज़ की, इकॉनमी की फील्ड में वो काम कर चुके हैं, तो बाकी उन तीन पर्सन को हमारी केंद्र सरकार अपॉइंट करती है। तो इस प्रकार से छः मेंबर्स की कमेटी तैयार की जाती है। नाउ अब मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी किन किन चीज़ों को लेकर काम करता है, यानी क्या क्या चीज़ें मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के अंदर में आती हैं। सबसे पहला रेपो रेट, दूसरा नाम ध्यान रखना स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी, तीसरा मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी, चौथा लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, पांचवा L A F corridor, then main liquidity management tool, fine tuning operations, reverse repo rate, bank rate, cash reserve ratio, statutory liquidity ratio और ओपन मार्केट ऑपरेशंस। ये सारी अलग अलग टर्म्स हैं, इनको डिफाइन करने बैठ गए तो हो जाएगी आप बहुत ज़्यादा समय, ठीक है। लेकिन यहाँ पे बोला जा रहा है मतलब ये ये चीज़ें हैं जो कि एक कंपोनेंट्स हैं जो कि हमारे मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के अंदर में आते हैं। आपसे डायरेक्टली एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं जो एमपीसी के अंडर में आते हैं। कहोगे ऐसा सरल सा क्वेश्चन कब पूछा जाएगा? एक बार पूछा गया है दोस्तों, upsc ने 2015 में एक सवाल पूछा था। सवाल क्या है? With reference to Indian economy, Indian economy को लेकर यहाँ पे आपको पाँच सॉरी चार चीज़ों के नाम दिए गए हैं, bank rate, open market operations, public debt और पब्लिक रेवेन्यू। और पूछा गया है इन चारों में से बताओ कौन कौन से हैं जो कि मॉनेटरी पॉलिसी के कंपोनेंट्स कहलाते हैं। तो भाई इसमें से बैंक रेट तो है ही, हमने पढ़ा था, ओपन मार्केट ऑपरेशन भी है, लेकिन पब्लिक डेट पब्लिक रेवेन्यू नहीं पढ़ा। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर वन एंड टू होना चाहिए। तो सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी यानी वन एंड टू इसका करेक्ट हो जाएगा। तो option number C one and two, bank rate and open market operations, ये कंपोनेंट्स हमारे मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के, यही यहाँ पर इसका सही उत्तर है। ठीक है दोस्तों, ये था हमारा पूरा का पूरा डिस्कशन। बाकी आज बात है Editorial Discussion की, तो फ्राइडे में ऑलरेडी एडिटोरियल कम आते हैं और आज कोई भी काम करनी आप प्रॉपरली स्किप कर सकते हो। यहाँ पर पॉलिटिक्स वगैरह की बात की जा रही है, आप छोड़ सकते हो, आपको बिल्कुल भी यहाँ पे नहीं पढ़ना, मैं पढ़ चुका हूँ इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन फिर भी मेन्स का क्वेश्चन तो चाहिए होता है, तो मेन्स का क्वेश्चन मैं आपको फिर भी दूंगा। क्वेश्चन क्या है, एक कोटेशन है, what does this quotation mean to you, ये आपको बताना है, मतलब कि आप इस कोटेशन से क्या समझते हो वो समझाना। दलाई लामा जी का कोटेशन है, we can never obtain peace in the outer world until and unless we obtain peace within ourselves. समझ गए मतलब क्या है, हम बाहरी दुनिया में तब तक शांति नहीं प्राप्त कर सकते जब तक कि हम अपने भीतर शांति प्राप्त नहीं कर लेते। वैसे इस बात से सहमत होंगे। तो ये एक कोटेशन है। तो इस उदाहरण का आपके लिए क्या मतलब है, आपने यहाँ पर इसको विस्तार से बताना है, ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखना, और आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group, full form लिखोगे आपको मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा, जहाँ पर सिक्सटी थाउजेंड से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को सबमिट कर सकते हो। अपने आंसर को जब आप सबमिट करोगे, सबमिट करने के साथ साथ आपको एक छोटा सा काम करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे तो बहुत सारे फ़ायदे होंगे आपको भी, सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल सकेंगे आप जो कि आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हो। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हो कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। तो इस प्रकार से कोऑपरेटिव वे में वो पूरा का पूरा जो ग्रुप है वो रन कर रहा है। नाउ अब आते हैं हम लोग अपने प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन की तरफ, उसके बाद करेंगे अपने सेशन को समाप्त। तो क्वेश्चन था गाडगिल कमेटी रिपोर्ट और कस्तूरी रंगन कमेटी रिपोर्ट कभी कभी न्यूज़ में आती है, किस चीज़ से रिलेटेड है, तो मैंने आपको कई बार पढ़ा रखा है कि वेस्टर्न घाट्स, ईस्टर्न घाट्स जब मैंने आपको पढ़ा है, तो जो हमारे वेस्टर्न घाट्स हैं ना, उनकी प्रोटेक्शन के लिए यहाँ पर इन कमेटी रिपोर्ट को तैयार किया गया था। तो इसका सही उत्तर क्या है? Option number D, protection of Western Ghats. ये दोनों ही रिपोर्ट वेस्टर्न घाट्स की सुरक्षा के लिए यहाँ पर काम करती हैं। तो दोस्तों ये था पूरा डिस्कशन, आई होप आपको मज़ा आया होगा, सब कुछ आपने यहाँ पे अच्छे से जान लिया होगा। नाउ मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।